Myself Veerpal Singh, प्राविधिक इलेक्ट्रॉनिक्स GPC Alwar. आज हम इलेक्ट्रॉनिक्स डिवाइस एंड सर्किट, जिसका सब्जेक्ट कोड है ई एल दो सौ चार, इसका प्रैक्टिकल जो कराने जा रहे हैं उसका ऑब्जेक्ट है study of negative clamper circuit. आज के इस प्रैक्टिकल का जो हमारे एपरेटस हैं वो हैं negative clamper circuit kit, signal generator और सीआरओ तथा इसके साथ कनेक्टिंग लीड्स। ये आवश्यक एपरेटस हैं। अब इसका नेक्स्ट जो पॉइंट आता है वो है ब्रीफ थ्योरी। तो ब्रीफ थ्योरी में आ, हम इसमें जो बताने जा रहे हैं वो है clamp negative clamper circuit. Positive clamper circuit के बारे में हमने लास्ट वीडियो में अभी इसको बता चुके हैं। अब इस वीडियो में हम नेगेटिव क्लैम्पर के बारे में बताएंगे। तो नेगेटिव क्लैम्पर सर्किट में जब हम चलते हैं तो इसमें इस प्रकार का सर्किट हमको मिलता है। इस सर्किट में हम देख रहे हैं कि कैपेसिटर सी लगा हुआ है, एक ये आपका डायोड लगा हुआ है डी और एक रेजिस्टेंस है। इसको आप देखते हो तो ये जो डायोड है इस कंडीशन में ये <coughs> फॉरवर्ड कंडीशन में लगा हुआ है। यहाँ इसमें सीआरओ लगाना है जैसा कि दिखाया हुआ है, और यहाँ से सिग्नल जनरेटर के द्वारा इसको इनपुट दिया जाएगा। अब इसमें जो फर्स्ट स्टेप है वो देखना है कि डायोड जब वर्क करेगा उस कंडीशन में कैपेसिटर चार्ज होगा। तो जब ये जो पॉइंट टर्मिनल है जब पॉजिटिव होगा जिस साइकिल में और ये नेगेटिव होगा उस कंडीशन में डायोड वर्किंग कंडीशन में आ जाएगा और शॉर्ट सर्किट हो जाएगा, और ये जो कैपेसिटर है ये चार्ज होगा और ये जो इनपुट वोल्टेज है उससे कम्प्लीटली चार्ज हो जाएगा। अब इसको हम यहाँ देखें तो इसकी जो कैपेसिटर के ऊपर जो वोल्टेज आएगी वो बी एम मैक्सिमम वोल्टेज से इनपुट की जितनी भी वोल्टेज है उससे ये फुली चार्ज हो जाएगा। अब हम नेक्स्ट स्टेप टू देखते हैं। इसमें हम जब ये वाला टर्मिनल नेगेटिव है और ये पॉजिटिव है तो ये जो डायोड है ये रिवर्स बायस में होगा और रिवर्स बायस में इसमें कोई करंट फ्लो नहीं होगा और ये ओपन सर्किट की तरह वर्क करेगा। डायोड को यहाँ बिल्कुल आइडियल लिया गया है और रेजिस्टेंस भी नेग्लिजिबल है, नेग्लिजिबल है। तो इस कंडीशन में जब हम देखते हैं तो इसका जो आउटपुट निकालते हैं तो वो देखते हैं V input minus V C minus V output equal to zero. तो आउटपुट जो होगा वो इसका इनपुट और कैपेसिटर पर जो चार्ज है उसके डिफरेंस के बराबर आएगा। अब हम इसमें यहाँ वी सी की जो वैल्यू है वो बी एम रख देते हैं तो जो बी आउटपुट है वो in B input minus B M के बराबर होगा। ये इक्वेशन नंबर टू है। इसमें अब हम सी आर ओ जो यहाँ कनेक्टेड है उस पर देखते हैं। ये इसकी इनपुट वो फॉर्म है जो सी आर ओ में हमको दिखाई देगी चैनल नंबर वन पर, और चैनल टू के लिए जो आउटपुट है वो इस तरह का आ रहा है। तो इस कैसे आ रहा है इसको समझने के लिए थोड़ा सा वर्किंग में ये इक्वेशन दो की सहायता से हम इसको समझते हैं। तो सबसे पहले इसका ये इसका इनपुट है जहाँ इसका वी आई जीरो है। जब जीरो वी आई होगा तो ये बी एम कितना, ये आउटपुट कितना हो जाएगा, माइनस बी एम। तो माइनस बी एम मीन्स यहाँ से, यहाँ से जो है इसका आउटपुट शुरू होगा। दूसरा इसका जो स्टेप है वो है ये बी एम, इनपुट का जब बी एम आएगा तो B M positive minus B M means zero, B M minus B M equal to zero. इसका मतलब है कि ये जो इसका दू-, दूसरा टर्मिनल आउटपुट का पॉइंट यहाँ आएगा। उसके बाद फिर तीसरा हम लेते हैं जब इसका वापस जो है जीरो पे आ जाता है वी इनपुट, तो वी इनपुट जब जीरो होगा तो माइनस बी एम ये हो जाएगा, तो ये माइनस बी एम वाला टर्मिनल पॉइंट आ जाता है। और फिर उसकी कंडीशन, नेक्स्ट कंडीशन जब हम देखते हैं ये वाला जो नेगेटिव साइकिल है उसमें इनपुट यदि माइनस बी एम है तो माइनस बी एम और ये माइनस बी एम मिलके B output two B M minus two B M, तो ये जो साइकिल है इसकी ये वाली, ये इसका नेक्स्ट टर्मिनल हमको यहाँ मिलता है। और फिर नेक्स्ट और आगे देखेंगे तो उसी कंडीशन में जब इसका वापस जीरो हो जाएगा तो माइनस बी एम आ जाएगा जो ये टर्मिनल है। तो इस तरह से हम इस साइकिल को आउटपुट को देख पा रहे हैं कि ये जो आउटपुट है वो इस तरह से प्राप्त हुआ है और ये कंप्लीट, कंप्लीटली नेगेटिव में इसका जो डीसी लेवल है वो चेंज हो गया है। और इस तरह से हम इसको कंक्लूजन इसका यही निकालते हैं कि DC value have been change in negative.